पिछले कुछ समय से हमारे कुछ साथी विधायक दिल्ली में आई हुए थे और हम लोगों के सरकार के और संगठन के कई सारे ऐसे मुद्दे थे जिसको हमरे खांकित करना चाहते थे और मैंने जो इशू उठाया था चाहे वो देश-द्रो का मुकदमा एसुजी वाला हो या हमें काम करने का जो तरीका था उसमें जो आपतियां थी उन सब के बारे में हमने बताया और मैंने शुरू से इस बात को कहा कि जो मुद्दे हैं वो सेधान्तिक हैं और मुझे लगता बहुत कुछ मुझे भी सुनने को मिला बेक्तिकत रूप से कुछ ऐसी बाते बोली गई जो मैं समझता हूँ मुझे भी आश्चरी उन बातों पर हुआ लेकिन मुझे लगा कि संयम और विनमरता हमेशा बनाया रखनी चाहिए राजनीत में बेक्तिकत दुर्भावना की को जगे नहीं है हम लोगों ने सभी लोगों ने मिलकर पांच साल तक मेहनत करकर राजिस्थान में कॉंगिसी सरकार बनाई थी और उस सरकार में हम सब भागिदार हैं लेकिन जब मुझे लगा कि इन बातों में जहां पर मुझे आपत्यां थी या जहां पर मुझे लगा कि अ साथी विधायक हैं उन सबकी बातों को उन सबके कंसर्ण को हमने प्लाटफॉर्म पर रखा है और मुझे आश्वासित भी किया गया है मैं धन्यवाद देता हूं इस बात का कि ये तीन सदसे कमिटी बनकर बहुत जल्द उन तमाम मुद्दों का निराकरण करेंगे जो मुद् पद ले भी सकती है मुझे पद की बहुत लालसा नहीं है लेकिन मैं चाहता था जो मान सम्मान सौविमान फी बात हम लोगे निकरी थी वो बनी रहे राजनीत में आज 18-20 साल से मैंने जो योगदान दिया है वेक्तिकत रूप से पार्टी के पती पार्टी इस बात को जानत किया है और यह बात भी जैसे वेनियो गुपाल जी ने कहा कि समय बत तरीके से इन सब बातों को सुनकर इसका अच्छा न्जराकरण किया जाएगा मैं समझता हूं यह स्वागत योग के कदम है इसके लिए मैं कौंगे सब्दक्षे का धन्यवाद देना चाहता हूं